कि नोश्कार दोस्तों आप सब का स्वागत है मेरे चैनल शोट्रिक्स भाय अन्ट सहरावत पर आज मैं आप लोगों के लिए एक और important question लेके आया हूँ question आप लोगों के सामने है 1-1 by 3 multiply 1-1 by 4 multiply 1-1 by 5 dash dash और यह गया 1-1 by n तक तो इसकी value में find out करने है तो चली देखते हैं कैसे find out करेंगे तो सबसे पहले हम इसके अंदर lcm ले लेंगे तो lcm आएगा यहां पर 3 3-1 यहां lcm आएगा 4 4-1 यह lcm आएगा 5 5-1 ऐसे ही यह lcm आएगा n-1 तो इस प्रकर से हमने lcm ले लिया है पहले step में अब हम क्या गरेंगे 3-1 2 by 3 multiply 4-1 3 by 4 multiply 5-1 4 by 5 n-1 by n अब हम इसकी value के इसको यह cancel हो जाएगा इसे तो यह ऐसे अगले वाले term से cancel होगा जब जो term यहां आएगी उससे यह cancel हो जाएगा तो हमारे पास बचेगा क्या उपर हमारे पास सिर्फ 2 बचेगा और नीचे हमारे पास सिर्फ n बचेगा और यह इसका answer आजएगा तो इस तरीके से हम easily LCM लेकर इस question को solve कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो channel को subscribe जरूर करें thank you झाल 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 झाल